नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका Techy Tickle पे। आज के इस video में मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे शादी के लिए अपना biodata बना सकते हैं, वो भी phone से, और बहुत सिंपल है, इसके लिए कोई पैसा खर्च करना नहीं है। तो कैसे बना सकते हैं और बहुत कम टाइम में बना सकते हैं, तो video को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। और हाँ हाँ हाँ, अगर biodata बनाने के बाद आपकी शादी फिक्स हो जाती है तो प्लीज़ मुझे इनवाइट करना ना भूलें।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है और प्ले स्टोर से आपको ये ऐप इंस्टॉल करना है, marriage biodata मेकर। ये वाला ऐप आपको इंस्टॉल करना है। ओनली 10 एम बी का है ये, बहुत छोटा सा ऐप है, इसको आपको इजीली इंस्टॉल कर लेना है। इसकी रेटिंग्स भी काफ़ी अच्छी है और बिल्कुल फ्री में आपको ये मिल जाएगा, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ेगा। अब आप कीजिए ओपन पे टैप कीजिए, इसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है क्रिएट biodata पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी यहाँ पे लैंग्वेजेस दे रखी है, जो भी लैंग्वेज आप सूटेबल है biodata बनाने के लिए वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे आती है पर्सनल डिटेल्स, तो पर्सनल डिटेल्स में आप अपनी डिटेल्स पुट कर दीजिए, नेम, कास्ट, डीओबी। यहाँ पे अब मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ तो मैं अपना नाम वगैरह ही यहाँ पे आपको पुट करके दिखा रही हूँ कि कैसा बनेगा। यहाँ से ब्लड ग्रुप है, फिर हाइट आ गया, हाइट डाल दीजिए, वेट यहाँ पे पुट कर दीजिए, जैसे वेट 60 के जी है। एजुकेशन में आप यहाँ पे कर दीजिए, ग्रेजुएशन है या फिर डायरेक्ट भी आप लिख, लिख सकते हैं, बीटेक वगैरह, या जो भी आपकी ग्रेजुएशन हुई पड़ी है वो आप मतलब यहाँ डिग्री लिख सकते हैं अपना। फिर ऑक्यूपेशन में ऑक्यूपेशन का लिख सकते हैं आप, यहाँ पे टाइप कर दीजिए। उसके बाद ऑक्यूपेशन के बाद आता है इनकम का, यहाँ पे इनकम का कर दीजिए। अगर आपको ये नहीं करना शो तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। ऐड न्यू फील्ड में करके जैसे आप नया फील्ड भी ऐड कर सकते हैं, हॉबीज़ का जैसे मैंने कर दिया है, म्यूज़िक और ट्रैवलिंग का मैं यहाँ पे कर रही हूँ पुट, म्यूज़िक एंड ट्रैवलिंग, ठीक है। तो यहाँ से ऐड न्यू फील्ड पे आप कर सकते हैं। उसके बाद फैमिली बैकग्राउंड, फैमिली बैकग्राउंड में फादर नेम, तो यहाँ आप अपने फादर का नाम, उसके बाद उनका ऑक्यूपेशन क्या है आपके फादर का, इसके बाद मदर का नाम और मदर का आपका ऑक्यूपेशन, आपकी जो माँ का ऑक्यूपेशन है, जैसे मम्मी ज़्यादातर घर पे है तो हाउसवाइफ। उसके बाद ब्रदर, तो यहाँ पे आप काउंटिंग भी लिख सकते हैं और साथ में ब्रैकेट में उनका नाम भी लिख सकते हैं कि आपके जो भी आपके ब्रदर का नाम है या सिस्टर है, कितनी सिस्टर्स है, उनके नेम वगैरह भी लिख सकते हैं या नहीं भी लिख सकते, कोई दिक्कत का नहीं है। मैटरनल ये मैं डिलीट कर रही हूँ ये वाला फील्ड। अब अदर्स में प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी मुझे शो ऑफ नहीं करनी है तो ये भी डिलीट कर देती हूँ। आप भी कर सकते हो, प्रॉपर्टी वगैरह में या जो भी आपकी प्रॉपर्टी है वो डाल सकते हो यहाँ पे। फिर एड्रेस आ गया, ईमेल आ गया, कॉन्टैक्ट में ये जो आपके कॉन्टैक्ट नंबर है वो आप यहाँ पे पुट कर सकते हो, जो भी आपका mobile नंबर है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। अब उसके बाद थोड़ा टॉप में आ जाइए, यहाँ पे आपको आपकी फ़ोटो भी डालनी होगी। तो फ़ोटो पे क्लिक करने पर फ़ोटोज़ में जाके जो भी आपकी अच्छी सी फ़ोटो है वो सिलेक्ट कर लीजिए, क्रॉप कर लीजिए उसे, और उसके बाद अब नीचे आइए, सेव पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे टेम्पलेट्स दिखा रखे हैं, बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं, जो भी टेम्पलेट आपको अच्छा लगता है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। अब ये ऐड आ चुका है, कुछ ऐड तो आएगा ही, इसको स्किप कर दीजिए। स्किप करने के बाद आप देख सकते हैं ये पूरा फॉर्मेट दिखा दिया कि कुछ आपका ऐसा होगा। यहाँ पे नीचे शेप में देख सकते हैं, अगर इमेज की शेप आपको चेंज करनी है तो, तो यहाँ से आप इमेज की शेप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे रेक्टेंगल करी है। उसके बाद टेक्स्ट का कलर यहाँ से आप कोई सा भी चेंज कर सकते हैं। फिर फ़ॉन्ट आता है, फ़ॉन्ट स्टाइल जो भी लगाना चाहते हो वो स्टाइल यहाँ से लगा सकते हैं। एंड इमेज का साइज़ आपको जो भी इमेज का साइज़ चाहिए। उसके बाद क्रिएट पीडीएफ और क्रिएट इमेज, तो मैंने इमेज पे क्लिक किया है। उसके बाद यहाँ पे शेयर का भी ऑप्शन है और ओपन का भी है, तो मैंने ओपन पे करके आपको ये दिखा दिया है। तो इस तरह से आप अपने शादी का biodata बना सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छी लगी है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you.